आज जो क्रिश्चन ये चाहते हैं कि उनकी लाइफ में परमेश्वर बरकत दे या उनकी लाइफ में फाइनेंशल बरकत पैदा हो, उनकी लाइफ में बड़ोतरी पैदा हो स्थिर्ता नहीं है मेरी लाइफ में मेरी लाइफ में ये नहीं है मेरी लाइफ में ये आशान्ती नहीं है मेरी लाइफ में ये चीजे बिगड जाती है बाइबल कहती आदी में इश्यू परमेश्वर के साथ था इश्यू ने और परमेश्वर ने यानि Elohim, Gods ने, बाप ने और बेटे ने एक से ज़्यादा परमेश्वर, बाप और बेटा है वो एक ही, जिस तरह आप हैं और आपकी जुबान है, आप और आपकी जुबान, आपकी जुबान ने दे को धारा, आप वही हैं लेकिन आपकी जुबान गई, कैतना अगर तु बं मजारी के नहीं, कैती वही जुबान, वही परमेश्वर, वो परमेश्वर के साथ था, यिश्यू परमेश्वर के साथ था और वचन के बिना कुछ भी पैदा नहीं हुआ, अब पैदा कैसे हुआ, बाइबल कहती, आदी में Elohim ने आकाश और पृत्वी की सृष्टी की, उस कैसे होने चाहिए, मचलियां कैसी होनी चाहिए, आप जानते हैं, समुंदर में इतनी गहराई और इतनी मचलियां कि 70% परजातियां अब तो खोजी नहीं गई, हर रोज साइंटिस्ट को नहीं मचली, नहीं परजाती, नया जीज नहीं चीज मिलती है समुंदर के नीचे, यह सारा कुछ परमेश्वर ने लिखा अपने बुद्धी में बना कर अपने वचन से बोला और सब कुछ पूरा हुआ, जब पृत्वी पर परमेश्वर का आत्मा मंद्राता था, लेकिन कुछ भी पैदा नहीं हुआ, पृत्वी बडोल थी, सुनसान थी, बडोल सुनसान क इसलिए थी जोगी शैतान वहां पर गिराया गया था और इसकी वज़ाए प्रित्वी बेडोल रही सुंसान रही हालेलुया वो गिराया गया बनाई प्रित्वी पहले थी जैसे स्रिष्टी की गई उसके बाद स्रिष्टी के बाद प्रित्वी बिगड़ गई शैतान के गिर यानि वचन बोला परमेश्वर की उपस्थती वहां पर बैठी जो यहवा पिता की तब तक कुछ नहीं कर सकी और आत्मा जल पर मंडरा तब तक कुछ नहीं कर सका जब तक ईश्यू मसी वहां पर नहीं गया यानि वचन वहां पर नहीं गया इसका मतलब क्या? आपकी लाइफ में परमेश्र की प्रेजन्स हो सकती आपने पवितरात्मा को पा लिया पवितरात्मा आपकी जिंदगी में वो आपको छूता भी है जब आप प्राठना करते हैं आपको महसूस भी होता है कई बार कि परमेश्वर की presence मेरे साथ है लेकिन बाइमल कहती परमेश्वर की presence कुछ नहीं कर सकती जब तक उसने वचन को नहीं पाया क्योंकि वचन परमेश्वर के साथ था और कुछ भी वचन के बिना पैदा नहीं हुआ इसलिए अगर एक वश्व और जैसे आप वचनों को बोलते हैं, बाइबल कहती है, कुछ भी वचन के बिना पैदा नहीं हुआ और ना ही होगा और जैसे आप वचनों को बोलना शुरू करते हैं अपनी लाइफ के उपर आप वचन को पढ़ते हैं रोज वचन को बोलते हैं रोज आप वो नहीं बोलेंगे जो आपके दिमाग में आ रहा है आप वो नहीं बोलेंगे जो आपकी रिपोर्ट में आया आप वो नहीं बोलेंगे जो आपको लग रहा है आप वो बोलेंगे जो बाइबल कहती है क्योंकि आपको वो पैदा करना है जो medical science पैदा नहीं कर पाई आपकी life में जो healing है, जो deliverance है आपको वो पैदा करना है जो लोग और रिश्टार आपकी लाइफ में पैदा नहीं कर पाए वो बरकत वो आशिश वो ब्लेसिंग वो फाइनेंशल कर्सिस से आजाद होना आपको वो चीज साहिए जो कोई नहीं कर सका तो आपका तरीका भी अलग होगा जिस तरह बाइबल का तरीक आप bright परी बास समझ रहेगे नहीं आपको emotion से हटके भावनाओं से हटके जो लग रहे हैं जो दिख रहे हैं जो सोच रहे हैं उससे हटके आपको वो बोलना है जो वचन में लिखा हुए इस हाग शाम के टाइम वचन का ध्यान करने के लिए जाता था क्योंकि 20 साल से उसकी वो पत्नी बांज थी जो परमेश्वर ने खुद भेजी थी आवाज दे के उसके बाप के नोकर को अब उसके बाप के नोकर को परमेश्वर ने खुद निशानिया दी कि यह वही लड़की है जो तरह मालिक के बेटे के साथ ब्याही जाएगी और जब वो लड़की को लेके आया और इस हाग को दिखाया और इस हाग को बोला कि यह तरी पत्नी है इसने का अच्छा यह परमेश्वर ने दिया है और ठीक है और वाइबल कहती बीच साल उनके कोई भी संतान नहीं हुई और वो शाम को वचन का ध्यान करने के लिए जाता था और जब शाम को क्या ध्यान करता था वचन का कि जो वचन में लिखा हुआ वो अपने आप पूरा नहीं होता आपको उसे बार-बार पढ़ना पढ़ते हैं आपको बार-बार उस पे मंदन करना पढ़ते हैं उसके लिए टाइम निकालना पढ़ते हैं और उसको अपनी आत् बार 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 बाइबल कहती जो परमिश्र की आग्याओं से अती प्रसंद रहते हैं उसने यह नहीं का जो हाहें भरबर के परमिश्र का वचन मानते हैं उसने का जो उसकी आग्याओं से अती प्रसंद रहते हैं वो नहीं जिसने सिगरेट छोड़ी और दूर से कोई सिगरेट पी रहे हैं यार पूरा दिल कर रहे हैं सिगरेट पीन दा और दिल में दूखी हो रहा है मैं क्रिश्चन बन गया यह अभी भी बॉंडेज यह अभी बंधन है यह सई चीज नहीं यह निशानी है कि अभी तक आप डिलिवर नहीं हो पूरी तरह से अभी तक आप फ्लाइट लेने के लिए आत्मिक उडान भरने के लिए आप तयार नहीं हो यह निशानी है इस बात अभी भी आपको ब्लू फिल्म देखने का अटैक होता है यह निशानी है कि आप फ्लाइट को समझ रहें लिखिया जो उसकी आग्याओं से अती परसंद रहते हैं उसके लिए अब यह चीजें कचरा बन चुकी हैं उसे कोई मतलब नहीं वो इग्नोर करता इंचीजों को इसका मतलब यह नहीं कि शीजें उस पर परमेशों की आग पर पानी डालने के लिए तो आप इन से दूर रहेंगे और एग्याओं से अती प्रसंद रहेंगें उसने कहा कर तुम तेरा वच्छे प्रिथ्वी के ऊपर प्राकर्मी होगे इमेजिन करो इस हाग इसी बचन के साथ वो मनन करने के लिए जाता होगा कि परमेशर की आग्याओं से अती परसन हूँ उसे कोई मलाल ने कि जो पत्नी परमेशर ने भेजी वो 20 साल से बांज है उसके पास खरबो रुबे की प्रपरटी थी उसे कोई डर नहीं था कि इसका वाली वारस कौन होगा ये नौकर चाकर किया उसे कोई चिंता नहीं थी बाईबल काति वो अती ही परसन था और परमेशर की आग्याओं के उपर मनन करता था बच्चन के उपर मनन करता था और 20 साल के बाद किया हुआ जो उसने मनन कया रोज रोज मनन कि मैं उसकी आज्याओं से प्रसन हूँ मेरा वंश पृत्वी के उपर प्राकर्मी होगा बाइबल कहती जो उसको दिल और जानसों मानते हैं वो धर्मी कहलाते हैं तो बाइबल कहती धर्मी का वंश बचाया जाएगा ये वचन हत्यार है अगर आपको मालूम हो तो क्योंकि एक बात याद रखो इश्यू परमेश्वर के साथ था कुछ भी इश्यू के बिना पैदा नहीं हुआ आप 20 साल बांज रह सकते हैं चर्च में रहते हुए भी जब तक आप इस बात को रिलाइज नहीं करेंगे कि वचन बोलने से वचन मनन करने से मुझे रोज रोज इसको करना है क्योंकि वचन के बिना अगर तब पैदा नहीं हुआ तो अब भी पैदा नहीं होगा